वेलकम टू सवरफ समाजीक उलराउंडर चैनल सवरफ समाजीक उलराउंडर चैनल में आपका स्वागत है अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी दवाने ना भूलें और आप सब्सक्राइब करके घंटी यानी बेल आईकन दवाने अवस्ची जानते होंगे तो देर की इस बात का सब्सक्रायब ना तो चलिए अज़ बात करते हैं राजमहल से मानिक चख गंगा पुल का निर्मान के बिसे हैं में बात करती हैं पिछले कई वर्सों से चेर्चा मैं दिख रहे हैं कि राजमहल मानिक चक गंगापुल का निर्मान शुरू होगा तो आम जनता के लिए यातायात के सुविधाओं के साथ साथ आयात निर्यात में काफी सुधार दिखने को मिलेंगे राजमहल से मानिक चक के बीच गंगापुल के बारे में कोई नियूज अपडेट अभी तक नहीं आया है लेकिन इतना जरूर होगा कि यातायात में अगर गंगापुल ब्रीज बनने से यातायात में काफी सुधार होगी तो राजमहल से मानिक चक पुल का निर्मान होना तो अभी तक लगभग मुश्किल दिख रहा है क्योंकि इसका मुखे कारण है कि कुछ वर्ष पहले हमारे देश के परधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने साहिब गंसे मनिहारी के बीच गंगापुल का निर्मान का एलान किया और आधा कारिये आपका लगभग पुर्ण हो गया है अगर आप साहिब गंसे शक्री गली बंदरगा देखना चाहते हैं कि किस परकार कारिये आधा से अधिक हो चुका है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है आप देख सकते हैं तो चलिए आज बात करते है राजमहल से मानिक चक के बीच में बारत करें तो राजमहल से मानिक चक के बीच अगर पूल बन गया तो सारा दिक्कतों का सामना करना बंद हो जाएगा और राजमहल से मानिहारी के बीच गंगा पूल का निर्मान होने से रोजगार का अवसर बढ़ेगा अब देखना ये दिल्चस्प होगा कि सक्री गली बंदरगा क्या बंगाल यानी राजमहल मानिक चक के पूल से जुड़ता है या नहीं लेकिन मानिक चक तक जुड़ने की काफी उम्मीद दे जगी हैं ये एक हम आपको अपडेट न्यूज अपडेट के माध्यम से मैं आप लोगों को बताना चाता हूं लेकिन राजमहल से मानिक चक के पूल बन जाने से यात्रियों को और यातायात में तो काफी सुधार दिखने को मिलेंगे और इसलिए मैं बोर रहा हूं कि राजमहल एक एतिहासिक जगह है जो राजाओं का महल है यहाँ पर राजमहल के आसपास आपको मैं बता देता हूं कि एतिहासिक अस्थल का नाम बता देता हूं कि सिंगी दलाम पतवला जी जामा मस्जीद कनहिया स्थान मोती जहरना जिसे राजाओं के महल के नाम से जाना जाता है राजमहल को इसलिए आप राजमहल को एक बार जरूर आए इतना जरूर है पहले के व्यक्ति औ से यात्रा करते थे अब आपको पूल के माधियम से यानि की बंदरगा के माधियम से इस पूल के द्वारा सफर करना पड़ सकता है जब पहले के व्यक्ति और अभी के व्यक्ति में काफी सुधार हुआ तो पहले के यातायात की सुविधा और अभी के यातायात की आने ना भूले इसी तरह कि कोई भी वीडियो आपको साहिवगान मनिहारी के इस चैनल पर वीडियो बनाया गया है अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब करने भूल गए हैं तो ये बिल्कुल गलत बात हैं क्योंकि इस तरह के वीडियो आपने क्या भी भी नहीं देख होगा और लाइक करने सब्सक्राइब करने ना जी आए अ कि अ